हेलो दोस्तों आप सभी का सरकाईर नोकरी वाले यूट्यूब पर चैनल पर स्वागत है जैसा कि हम आज बात करेंगे आडडडबątवे जो मोकटेस्ट होता है उसके स्कॉर काड के बारे में जो कि 19 मार्ज को हमारे आडडडडओ मोकटेस्ट पर हुआ था जो यूट荡डबलोड अप्लिकेशन होता है उस पर तो दोस्तों एक जैस सभी को बता दों कि मेरा स्कॉर काड कुद ज्यादा नहीं रा ह जो कि बहुत कम मेरा स्कोर कार्ड रहा है और मेरा स्कोर कार्ड सिर्फ 25 ही मैंने करक्ट कर पा है और जो आर्ड अब्ले पर जो 19 मार्च को जो मोग टेस्ट हुआ था वो बहुत हार्ड हुआ था और मेरी रैंक इसमें 6729 नहीं है जो कि बहुत कम रैंक माने जाएगी क्योंकि बेकेंसी ज्यादा नहीं है और मेरे स्कूर 45 भी बन पाएं और मोक टेस्ट का मतलब मैं आप सभी को बता दो दोस्तों कि जो मेरा इनकरेक्ट हुआ है वो टेन हुआ है और यह सबसे बड़ी गलती है कि जो मेरे माइनस मार्किंग में कट गए है पांच नमबर कट गए है आप कि कितने मोक टेस्ट में आ रहे है नमबर यह आप हमें ज़रूर बता है और दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि जो मेरे परसेंट मेरे एकुरेस्टी केवाल सेवेंट टूवान ही परसेंट है देखिए इसमें सबसे इंपोर्टेंट आपको मैत पर फोकस करना जो मेरे मैत में केवाल स्कोर शिक्स सेवेंट बनता रहा है जो मेरे मैत बहुत कमजोर है और मेरे जीके जीएस में कम से कम लगभग कुछ नहीं तो इट नाइन करेक्ट हो जा रहे है जीके जीएस में और जो जीएस का पोर्शन आ रहा है इसमें भी सेवेंट लगभग करे आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बता है अगर आप इस चानल पना है तो प्लेज हमाई चानल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी आर्मी की जीडी के रिकार्डिंग जो भी कोई नियाई अपडेट आएगी मैं तुरंत आपको नोटिफाई कर दूँगा और हमारे जो RWA पर जो डिफेंस वेरियर है उस पर हम लोग का चैनल का जो है वो चल रहा है मोक टेस्ट चलता रहता है उस पर डेली आप उस पर टेस्ट करिए और आप अपने आपको एनलेशेस करिए दोस्तों आर्मी जीडी में लगबग कॉट आफ की बात करें तो कॉट आफ एक कुरेशी कम से कम 35 प्लस ही जाएगी अगर आपको फीजिकल देना है तो आपको 35 प्लस ही करना पड़ेगा और पिछला जो हुआ था मेरा मोक टेस्ट उसकी बात करें तो मेरे उसमें 32 करेक्ट हो गए थे और इस बार 25 सोचिए मैं इतना मेरा लेबल डाउन हो गया है सिर्फ वन वीक में मैं इसमें थोड़ा बीजी हो गाए था कुछ वर्क करने में इसलिए थोड़ा कमी आ गई और दोस्तों अगर आपका कितना मोक टेस्ट में नंबर बन रहा है आप हमारे चैनल पर ज़रूर बता हैं अगर आप इस चैनल पर ना है तो प्लेज सब्सक्राइब करें ताकि जब भी मैं कोई आर्मेजीडी का अपडेट आईगी तोना मैं आपको नोटिफाई करूंगा